नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। हमारे आसपास में इतने ढेर सारे कॉलेजेस हैं, इतनी ढेर सारी बुक्स हैं और इतनी ढेर सारी ऑनलाइन जेन्युइन कोर्सेज भी चल रहे हैं, लेकिन फिर भी आप और हम उन लोगों को बिल्कुल नहीं बचा सकते जो इस बीमारी से परेशान हैं। इसको कहा जाता है इग्नोरेंस, अज्ञानता। लेकिन ये अज्ञानता बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। अज्ञानता के साथ में जब आपको कॉन्फिडेंस या कन्विक्शन आ जाता है, भरोसा आ जाता है कि हाँ हाँ मैं जो जानता हूँ मैं जानता हूँ और वही सही है, उसके बाद आप रेडी होते हैं बड़े बड़े ब्लंडर्स के लिए, चाहे वो कोई देश हो। जैसा कि आज के वीडियो में आप देखेंगे, एक डेविड ऑडसन नाम का आइसलैंड का प्रेसिडेंट, उसने किस तरह से पूरे के पूरे देश को डुबो दिया, केवल इसलिए क्योंकि उसको लगता था कि जो जानता है वो जानता है। यहाँ तक कि उस कंट्री के बैंक्स के डूबने के एक महीने पहले इंग्लैंड के कुछ बैंक्स ने उसको कोशिश किया कि हम हेल्प कर दें, आपको बचा लें, उसने मना कर दिया। कुछ दिन पहले मेरे एक अंकल हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया और मुझसे पूछा कि ashish, तुम्हारा तो एक डायग्नोस्टिक सेंटर चलता है जहाँ पर पेशेंट्स आते हैं, ब्लड टेस्ट वगैरह होते हैं, और मैं रिटायर होने वाला हूँ, मैं भी सोच रहा हूँ ऐसे कोई business चालू कर दूँ, तो बताओ। मैं चुप हो गया, पहले कुछ बता नहीं पाया, क्योंकि किसी भी business को करने के लिए जितना एक्सपीरियंस चाहिए, जितनी नॉलेज चाहिए, वो केवल करके ही आती है। मैंने उनको मोटे मोटे में बता दिया कि क्या क्या सामान चाहिए होता है, कितनी जगह चाहिए होती है, कौन कौन से डॉक्टर्स चाहिए होते हैं, क्या क्या स्टाफ चाहिए होता है। तो उन्होंने रफली एक बजट बना लिया कि एक से डेढ़ करोड़ के अंदर मैं अपना सेटअप चालू कर सकता हूँ। मैंने मना किया, मैंने कहा ऐसा नहीं है, आपको चाहिए उसके पहले एक्सपीरियंस। अगर आप चालू ही करना चाहते हैं तो पहले किसी डायग्नोस्टिक सेंटर के साथ में मिलकर के काम करिए। वो भाई साहब बिल्कुल नहीं मानने वाले थे। उन्होंने मुझसे और मेरे जैसे चार पांच लोगों से थोड़ी बहुत बात कर ली थी और उनको आ गया था कॉन्फिडेंस, और अब वो रेडी हैं अपना डेढ़ करोड़ रुपए डुबोने को। पहले भी डुबो चुके हैं, लेकिन फिर से डुबोएंगे। मैं नहीं चाहता दोस्तों आप या आप जैसे हमारे जो भी फ्रेंड्स हैं वो इस तरह की बीमारी में फंसें। इसको बोलते हैं
Stranded at the summit of Mount Stupid.
कि जब आप किसी चीज़ को समझ रहे हैं तो एक पॉइंट आता है जहाँ पर आप एकदम पीक पर होते हैं, अपनी बेवकूफ़ी की पीक पर। और वो सब लोग नहीं होते हैं, वो वो लोग नहीं होते जो नौसीखियाँ हैं, जिनको कुछ पता नहीं किसी फील्ड के बारे में। ये ख़ास तौर से वो लोग होते हैं जिनको थोड़ी बहुत जानकारी हो जाती है, इनको एमेच्योर बोलते हैं, और यही कॉन्फिडेंस से भरे होते हैं और अपने आप को डुबोने के लिए रेडी रहते हैं।
अंत में मैंने उनको एक डॉक्टर के बारे में बताया कि वो एक बहुत सीनियर डॉक्टर थे, रेडियोलॉजिस्ट थे। उन्होंने अपना खुद का डायग्नोस्टिक सेंटर चलाया, चौदह साल तक स्ट्रगल करते रहे, फिर बंद कर दिया। तो हंस के बोलते हैं मेरे अंकल, उनको business का आइडिया नहीं होगा। मैंने कहा ठीक है, अगर वो ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को ध्यान से देखें, because चाहे आपका पैसा business में लगे, चाहे पढ़ाई में लगे, या कहीं पर भी आप अपना टाइम खर्च कर रहे हैं, माइंड खर्च कर रहे हैं, लॉस होता है आपके एरोगेंस से, बेवकूफ़ी और बेवकूफ़ी के ऊपर भरोसा। तो कैसे इस चीज़ को हम टैकल कर सकते हैं, यही इस सीरीज़ में हम कवर कर रहे हैं। इसका नाम है थिंक अगेन, और इस पूरी सीरीज़ को देखने के लिए आप D K brains dot com पर जाकर चेक कर सकते हैं। ठीक है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसको हम कहते हैं थिंक अगेन। मुझे खुश लोग बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन मुझे डर लगता है खुश लोगों से, क्योंकि वो लोग जो कुछ करते हैं उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिखाते हैं। और सबसे मुश्किल चीज़ ये रहती है खुश लोगों की कि वो अपने काम को करते करते इतनी ज़्यादा एनर्जी महसूस करते हैं कि उनको ये नहीं सवाल उठता कि ये काम सही में करने लायक है भी कि नहीं। इस समय इंस्टाग्राम बहुत आसान है, हद से ज़्यादा आसान है। उसमें आप बहुत लंबी लंबी वीडियोस नहीं डाल सकते, डालेंगे भी तो कोई देखेगा नहीं। यूट्यूब इससे थोड़ा मुश्किल है, उसमें बाय डिफ़ॉल्ट पहले लोग लंबी लंबी वीडियोस बना के डालते थे। शॉर्ट्स के लिए बेचारा यूट्यूब भी स्ट्रगल कर रहा है, उस पर शॉर्ट्स बनाने वाले लोग कम हैं, इंस्टाग्राम पे ज़्यादा हैं। बट अब चूँकि आसान है तो ज़्यादातर लोग इंस्टाग्राम के वीडियोस बनाते हैं और उम्मीद करते हैं कि वो बहुत जल्दी फेमस हो जाएंगे, और एक बार फेमस हो जाएंगे तो कमाने भी लगेंगे। ये उम्मीद है, ये एक एक ऐसी उम्मीद है जैसे हम ये कहें कि अगर मेरी नौकरी लग जाएगी तो मैं अमेरिका चला जाऊंगा, कोई भी नौकरी लग जाएगी तो मैं अमेरिका चला जाऊंगा। और फिर बड़ी शिद्दत से, बड़ी मुश्किल से आपको एक नौकरी मिली, चपरासी की या वॉचमैन की, महीने की पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये की सैलरी। तो क्या आप अमेरिका जा पाएंगे? ऑब्वियसली नहीं जा पाएंगे। लेकिन अगर आप खुश हैं उस काम में तो और भी नहीं जाएंगे, क्योंकि किसी भी काम को करते करते अगर आप खुश हैं तो आपको इवैल्यूएट करने का मन नहीं करेगा, रीथिंक करने का मन नहीं करेगा। इसलिए मुझे खुश लोगों से बहुत डर भी लगता है। हाँ, खुशी से ज़्यादा बेहतर रहेगा शांत रहना।
शांति स्टेट है डिवाइन फ्रैगमेंट की, वो दिखती नहीं है, वो स्पिरिचुअल क्वालिटी है। <coughs> मैं कृष्णमूर्ति की और रमन की जो भी किताबें पढ़ता हूँ या वीडियोस देखता हूँ, खैर रमन ने तो कोई वीडियो में कोई लेक्चर दिया नहीं, कृष्णमूर्ति ने जितने भी वीडियोस दिए हैं वो चुटकुलों का इस्तेमाल तो करते हैं हंसाने के लिए, but he is a very serious thinker. मतलब सीरियस थिंकर मतलब ये नहीं कि बहुत सीरियस आदमी है, he is a deep thinker, he is a reviewer, rethinker. तो हम लोग इस सीरीज़ में यही पढ़ रहे हैं कि कैसे आप रीथिंक करना सीखें। और आज का टॉपिक है stranded at the summit of Mount Stupid. लावारिस छूटे पड़े हैं माउंट स्टूपिड के ऊंचाई पे। The problem with armchair quarterback syndrome is that it stands in the way of rethinking. कह रहे हैं कि जो आर्म चेयर क्वार्टरबैक सिंड्रोम है, जिसमें कि हम लोगों को लगता है कि हम जानते हैं, किसी न किसी चीज़ के बारे में कुछ न कुछ जानते हैं, अगर ऐसा एटीट्यूड है उसके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये आपको रीथिंकिंग से रोकता है। It stands in the way of rethinking. एक बड़ा सा पहाड़ है आपका क्वार्टरबैक आर्म चेयर, और वो आपको दोबारा देखने नहीं देगा, रिव्यू करने देगा नहीं। If we are certain that we know something, we have no reason to look for gaps and flaws in our knowledge, let alone fill or correct them. आज मुझे हो गए ऑलमोस्ट सात आठ साल हो गए हैं वीडियोस बनाते बनाते यूट्यूब पे। किसी ने मुझे रोका नहीं आज तक, किसी ने मेरी गलती मुझे नहीं बताई यूट्यूब से। अगर कुछ लोगों ने बताया भी तो सब्सक्राइबर्स ने बताया, जिनको वीडियो मेकिंग के बारे में, कंटेंट मेकिंग के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था। इसके पहले, यूट्यूब से पहले अगर आपको कोई कंटेंट बनाना था और पब्लिक को दिखाना था तो बहुत लोग थे, बहुत मुश्किलें थीं। आप टेलीविज़न में दिखा सकते थे, कैमरामैन शूट करते थे, प्रोफेशनल एडिटर एडिट करते थे, खाली पैसा ही खर्च नहीं होता था, एक्सपर्ट्स इन्वॉल्व होते थे किसी चीज़ को बनाने के लिए। लेकिन जब से मैंने यूट्यूब के ऊपर वीडियोस बनना शुरू हो गया, ये काम अब एक्सपर्ट्स का नहीं रह गया, अब कोई भी बना सकता है। सुनिए, if you are certain that we know something, we have no reason to look for gaps and flaws in our knowledge. अगर आपको ये पक्का है कि आप कोई चीज़ जानते हैं तो हमको अपनी नॉलेज में और अपनी we have no reason to look for gaps and flaws in our knowledge. हमें अपने नॉलेज में क्या गैप्स हैं और क्या फ्लॉज हैं, फ्लॉज मतलब कमियां, उसको देखने की ज़रूरत ही नहीं है। मैंने पिछले पाँच छः सालों में अपने वीडियोस के अंदर में कमियां देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी।
Because I was certain that I know something. क्योंकि मुझे लगता था जो भी मैं किताबें पढ़ रहा हूँ और जिस तरह से यूट्यूब पे वीडियोस बनाए जाते हैं, I know something, मुझे पता है उसके बारे में। कभी किसी और बड़े यूट्यूबर को देख करके या किसी फिल्म मेकर को देख करके ये क्वेश्चन ही नहीं उठा कि मेरे काम में फ्लॉज क्या हैं और गैप्स क्या हैं। इसलिए मैं कहता हूँ, आप लोगों को भी कह चुका हूँ और अपनी टीम को भी कहता हूँ, अगर किसी ने मुझे पॉइंट आउट किया होता सही टाइम पर एडिटिंग किस तरह से मैं गलत कर रहा हूँ और धक्का मारा होता, तो आज हम लोगों के सिक्स लाख नहीं सिक्स मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स होते। लेकिन कभी डाउट उठा उठा ही नहीं। Let alone fill और करेक्ट देम। अरे जब पता चलेगा कुछ गलती है तब तो उसको भरेंगे या करेक्ट करेंगे। In one study, people who scored the lowest on the emotional intelligence test weren't just the most likely to overestimate their skills. They were also most likely to dismiss their scores as inaccurate or irrelevant, and least likely to invest in coaching or self-improvement. ऐसा लग रहा है जैसे मेरे बारे में बता रहे हैं। कह रहे हैं एक स्टडी हुई थी जिसमें कि स्कोर चेक किया गया लोगों की इमोशनल इंटेलिजेंस का, मतलब वो कितना इमोशनली वल्नरेबल है, कि, कितना आसानी से वो लोग दुखी हो जाते हैं, कितनी आसानी से वो कोई बेवकूफ़ बना सकता है उनको इमोशनली। और इसमें जिन लोगों ने सबसे कम नंबर पाए वो मानते थे कि हम बहुत स्ट्रांग हैं इमोशनली, प्लस जो भी नंबर उनको मिला था वो उसको डिसमिस कर देते हैं। ये नंबर मेरे बारे में नहीं है, ये बेकार नंबर है, जो आदमी मुझे टेस्ट करा था उसको पता ही नहीं है। और इसके साथ साथ चूंकि उनको लग रहा है कि इरेलीवेंट है ये मार्क्स स्कोर, इसलिए उन्होंने अपनी कोचिंग पर, अपने आप को ट्रेन करने पर कोई पैसा नहीं खर्च किया। They least likely to invest in coaching और सेल्फ इम्प्रूवमेंट। जब हमको कॉन्फिडेंस ही है, जैसे अभी गरिमा योगा करती है, इसको कॉन्फिडेंस है कि यूट्यूब पर देख करके हम अच्छा खासा योगा सीख सकते हैं, तो फिर प्रोफेशनल से सीखने की ज़रूरत ही क्या है? या मैं मैं वीडियोस बना रहा हूँ, किसी प्रोफेशनल एडिटर से या मूवी मेकर से इस स्किल को सीखने की ज़रूरत ही क्या है, क्योंकि मैं श्योर हूँ मुझे आता है। तो ये मेरी बेवकूफ़ी है। Yes, some of this comes from our fragile egos. तो ये आता कहाँ से है? इसमें से कुछ हिस्सा आता है हमारी फ्रेजाइल ईगोज़ की वजह से। फ्रेजाइल मतलब जो बहुत आराम से टूट जाता है। कोई हमारी कमियां बताता है तो हमारे ईगो को चटक चटक क्रैक आ जाता है। We are driven to deny our weaknesses when we want to see ourselves in positive light or paint a glowing picture of ourselves to others. हमारे माइंड का एक फोर्स है, एक ड्राइव है कि हम अपनी खुद की वीकनेसेस को डिनाई करते हैं, इनकार करते हैं, ख़राब लगता है।
क्योंकि हम अपने आप को हमेशा पॉजिटिव लाइट में देखना चाहते हैं। जब भी कोई हमारे बारे में बात करे तो अच्छी अच्छी बात करे। हम अपनी पिक्चर हमेशा ग्लोइंग पेंट करना चाहते हैं। इसलिए जब कभी हमारी सेल्फी या कोई फ़ोटो वोटो लेता है, उसमें भी हम दुखी हैं तब भी मुस्कुरा करके फ़ोटो देंगे, क्योंकि हम अपनी पिक्चर ग्लोइंग पिक्चर दिखाना चाहते हैं दूसरों को। A classic case is crooked politician who claims to crusade against corruption. इसको एकदम क्लासिक तरीके से अगर आप देखना चाहते हैं तो कोई क्रुकेड पॉलिटिशियन है, बहुत ही करप्ट पॉलिटिशियन है, तो क्या कहेगा? मैं सारा करप्शन ख़त्म कर दूंगा। But actually he is motivated by wilful blindness और सोशल डिसेप्शन। लेकिन देखा जाए तो वो आदमी, वो पॉलिटिशियन किस चीज़ से मोटिवेटेड है? Wilful blindness. वो अंधा है, उसको दिखता ही नहीं है कि करप्शन का ट्रू कॉज क्या है। इतने हज़ारों साल से करप्शन ख़त्म क्यों नहीं हुआ? वो विलफुली, उसको जानना भी नहीं है। विलफुली ब्लाइंड मतलब वो अंधा है और वो अपनी मर्जी से अंधा है, उसको नहीं जानना है। अगर कोई जाके बताएगा भी कि थोड़ा सोचो, इंसान इतने हज़ार साल पुराना है और इतने सालों से हज़ारों पाँच हज़ार साल में कम से कम दस हज़ार वॉर हो चुके हैं, अभी भी वॉर चल रहा है, तो क्यों? फिर भी बोलेगा ना ना तुम कुछ नहीं जानते, करप्शन मैं ख़त्म कर दूंगा। वो विलफुली ब्लाइंड है और ये अपने आप को डिसीव कर रहा है, सोशली डिसीव कर रहा है, धोखा दे रहा है। Yet motivation is only part of the story. तो ये तो पार्ट हो गया मोटिवेशन कि किस वजह से वो मोटिवेटेड है अपनी गलतियों को ना देखने के लिए। There is a less obvious force that clouds our vision of our abilities. कुछ और वजह है कि हम अपनी एबिलिटीज़ को देख नहीं पाते। हमारी एबिलिटीज़, हमारी कमियां हमारी आंखों के सामने धुंध पैदा कर देती हैं, क्लाउड हो जाता है। A deficit in metacognitive skills. हमारे अंदर में सब में एक कमी है, डेफिसिट किस चीज़ की? Metacognitive skill. अगर आप मेटा कॉग्निटिव स्किल देखना समझना चाहते हैं तो पहले कॉग्निटिव स्किल समझिए क्या है। What is cognitive skill?
सोचने का।
Cognition मतलब सोचना बाद में आएगा। कॉग्निशन इंद्रियों का डायरेक्ट देखना, सुनना, सूंघना, टेस्ट करना। जैसे अगर मुझे कोई चीज़ बता दी जाए कि केले की है, उसका स्वाद नहीं आ रहा है खाने में, फिर भी ख़राब लगे, तो वो थॉट की प्रॉब्लम है, कॉग्निशन की नहीं। हाँ, देखा और केला ख़राब लग रहा है तो शायद टेस्ट की प्रॉब्लम हो। कॉग्निशन मतलब डायरेक्ट परसेप्शन। और अभी हम लोग अपनी स्लीप की सीरीज़ में पढ़ेंगे कि किस तरह से अगर आप अच्छे से कंप्लीट स्लीप लेते हैं तो आपका कॉग्निशन बहुत डीप हो जाता है, आप कम से कम देख पाते हैं, और उसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि अगर आपका कॉग्निशन डीप हो गया तो आप लोगों के माइक्रो एक्सप्रेशंस पकड़ पाएंगे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है सोशली सक्सेसफुल होने के लिए।
एम्प्लॉयज़ मैनेज करने के लिए, टीम हैंडल करने के लिए, लीडरशिप के लिए। लेकिन यहाँ पर बात हो रही है मेटा कॉग्निटिव स्किल्स की कमी। मेटा कॉग्निटिव स्किल क्या है? The ability to think about our thinking. The ability to think about our thinking. हमारे ब्रेन में एक थॉट चलता है कि बॉस मुझे ये काम पसंद है, एक क्लियर चीज़ है। गरिमा को योगा पसंद है, वैभव को एडिटिंग पसंद है, फिल्म मेकिंग पसंद है, मुझे यूट्यूब के वीडियोस बनाना पसंद है, बड़ी मम्मी को अल्ट्रासाउंड करना पसंद है। लेकिन क्या ये पसंद के बारे में कभी हम सोचते हैं कि ये पसंद सही चीज़ है, गलत चीज़ है? उसको अलग से ability to think about thinking, जिन चीज़ों को हम पहले से मान लेते हैं कि सही है, गलत है, पसंद है, नापसंद है, उस चीज़ को रिव्यू कर पाना, जब उसकी कमी होती है तो उसको बोलते हैं deficit in meta cognitive skills. क्योंकि एक बार हमने किसी चीज़ को सही मान लिया, उसके बाद हम उसके बारे में रीथिंक नहीं करते। मुझे पता नहीं है कि आप लोगों को होता है, लेकिन मुझे बहुत रिग्रेट होता है कि मैंने ट्वेल्थ में क्यों सोचा नहीं कि मुझे मेडिकल के अलावा क्या करना चाहिए था। मुझे खाली इतना पता था मेडिकल नहीं करना, मेडिकल नहीं करना, मेडिकल नहीं करना, फिर भी मेडिकल करना पड़ा क्योंकि पापा सोचते थे उनके हिसाब से, और वो बिल्कुल गलत नहीं है। उसकी वजह से आज मेरे पास प्रोफेशनल डिग्री है, आज मैं अच्छी नौकरी पा सकता हूँ, मैं एक एक बहुत अच्छी नौकरी पा सकता हूँ अगर हमारा पूरा सेंटर बंद हो जाए तब भी। और वैसे भी सोसाइटी में एक बहुत रिस्पेक्ट मिलती है मुझे डॉक्टर बनने की वजह से। बट अगर मैंने अपने आप सोचा होता कि मुझे क्या चीज़ है जिसके बारे में मुझे स्टडी करना अच्छा लगता है, अगर उस समय मेरा मेटा कॉग्निटिव स्किल स्ट्रांग होता, अपनी थिंकिंग के बारे में रिव्यू किया होता, तो शायद मैं कुछ और करता, ऐसा मुझे लगता है। Lacking competence can leave us blind to our own incompetences. एक छोटा सा सवाल आपको पूछना चाहिए तो उससे आपको ये आंसर मिल जाएगा कि कैसे हम अपनी मेटा कॉग्निटिव स्किल को इम्प्रूव करें। इसका बहुत सिंपल आंसर है, डेली रीडिंग। एंड धीरे धीरे अपनी रीडिंग को इतना स्ट्रांग करना कि जो किताबें आपको एक साल पहले मुश्किल लगती थी अब आपको मुश्किल नहीं लगती। और धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप, एक छोटा सा मैंने वीडियो देखा, बहुत अच्छा वीडियो था इंस्टाग्राम पे, उसमें अजय देवगन किसी फिल्म का सीन है, वो मैथ्स है, मैथमेटिक्स, और वो चल के आ रहे हैं और ढेर सारे लोग उनका पैर छू रहे हैं, और वो कहाँ कहाँ पर वो मैथ्स इंपॉर्टेंट है, बी एस सी में, बी ए में, कॉमर्स में, फलाना में, धमाका में, पता नहीं कहाँ कहाँ, सब जगह पर मैथ्स इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको ये अगर ये चीज़ समझ में आ जाता और आप धीरे धीरे मध्यम मध्यम प्यार से, जैसे कोई आदमी समंदर में दूर दूर से जाके नहाता है, ऐसे ही आप मैथ्स के साथ नहाएं, प्यार मोहब्बत करें, लड़ाई झगड़ा करें, फिर आप मैथ्स आपको आ जाए तो बहुत दूर तक आप जा सकते हैं। खैर, तो अगर आपके अंदर में कॉम्पिटेंस कम है तो उसकी वजह से हम अपनी इनकम्पिटेंसेस को भी देख नहीं सकते। क्या सेंटेंस है यार। Lacking competence can leave us blind to our incompetences. अगर हम कंपिटेंस लैक करते हैं तो उसकी वजह से हम अपनी इनकम्पिटेंसेस को देख नहीं पाएंगे। If you are a tech entrepreneur, you are uninformed about education systems. आप एक टेक एंटरप्रेन्योर हैं, आप ऐप बनाते हैं या कोई टेक का प्रोडक्ट बनाते हैं और आपको एजुकेशन सिस्टम के बारे में बहुत कुछ पता नहीं है। You can feel certain that your master plan will fix them. तो आपको रहेगा अरे यार लाओ लाओ पचास करोड़, सौ करोड़, पाँच सौ करोड़, हज़ारों करोड़, मैं बहुत बड़ा ऐप बना रहा हूँ, मैं तो बना रहा हूँ बाईजू, दुनिया बदल दूंगा, लाओ पैसे दो, पैसे दो, पैसे दो, पैसे दो, बेचो बेचो बेचो, फिर बाद में ख़त्म हो जाएगा। यही हुआ बाईजूस के साथ। ये पिछले दस साल में एडटेक में बहुत पैसे बर्बाद हुए, बहुत पैसे, और एडटेक अपने आप में बर्बाद हो गए एक तरह से। बच्चों ने, बहुत बच्चों ने सुसाइड किया है। अगर कोई ऐसी टेक्नोलॉजी कंपनी होती जिसको बहुत अच्छे से एजुकेशन सिस्टम के बारे में पता होता, एजुकेशन के बारे में पता होता, तो शायद चीज़ें अलग होती। तो जो बेचारे टेक एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको एजुकेशन सिस्टम के बारे में नहीं पता था, इसलिए वो गलतियां करते हैं। और कॉन्फिडेंस होता है उनको कि हमारा मास्टर प्लान सब कुछ बदल देगा। If you are a socially awkward person and you are missing some insights on social graces, you can strut strut around believing you are a James Bond. अब दूसरा एग्जाम्पल है, आप एक सोशली ऑकवर्ड आदमी हैं। कौन? सोशली ऑकवर्ड, ठीक से बात करना नहीं आता, लोगों से आंखें मिलाना नहीं आता, लोगों को सुनना नहीं आता। ऑकवर्ड मतलब सोसाइटी में आप ठीक से फिट नहीं हो पा रहे। But missing some insights on social graces, लेकिन आपको ये भी नहीं पता कि ये सोशल ग्रेस कैसे आप सीख सकते हैं, छोटी छोटी चीज़ें सोसाइटी में आप कैसे सीख सकते हैं। तो आपको लगेगा अरे यार मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मैं जेम्स बॉन्ड हूँ, जेम्स बॉन्ड तो कुछ भी कर सकता है, अकेले हज़ारों लोगों को मार सकता है। ऑथर बता रहे हैं अपने बारे में, in high school a friend told me I didn't have sense of humour. High school में मुझे एक दोस्त ने बताया कि तुम्हारे पास कोई हंसी मजाक का कोई सेंस नहीं है। What made her think that? मैंने सोचा क्या बकवास कर रही है, तेरी हिम्मत कैसे हुई ऐसे सोचने की। You don't laugh at my all my jokes, तू मेरे से जलती है, मेरे जोक्स पे तुझे हंसती नहीं जानबूझ के, हंसी आती है फिर भी नहीं हंसती है तू। I am hilarious said no funny person ever. आज तक किसी आदमी ने ऐसा कहा है? मैं कितना मजाकिया आदमी हूं यार।
जो सचमुच में मजाकिया होते हैं वो ऐसी बातें नहीं करते। ऑथर बोलता है मुझे लगता है मैं तो बहुत मजाकिया हूँ। I leave it to you to decide who lack the sense of humour. आदमी को हमेशा दूसरे पर छोड़ना चाहिए कि मेरी प्रेजेंस में उसको हंसी आ रही है, मजाक, खुश खुश हो रहा है, तो वो उसका डिसाइड करने का, हम अपने आप डिसाइड नहीं कर सकते कि हम हमारे अंदर में सेंस ऑफ ह्यूमर है कि नहीं। बट उस समय उसको नहीं पता था। इसका भी जब मैंने पहली बार टेड टॉक देखा था उसके अंदर में कोई सेंस ऑफ ह्यूमर था नहीं। वो मुझे उसको वीडियो आप देखिएगा, एडम ग्रांट की जो शुरुआत की टेड टॉक है उसमें डर रहा है वो, घबराहट दिखती है। हालांकि उस वीडियो को टेन मिलियन से भी ज़्यादा व्यूज़ हैं, बट फिर भी आप उसमें देख पाएंगे ये सोशली ऑकवर्ड है। When we lack the knowledge and skills to achieve excellence, we sometimes lack the knowledge and skills to judge excellence. जब हमारे अंदर में नॉलेज नहीं होता और स्किल नहीं होता है कुछ एक्सेलेंस पाने का, कुछ ग्रेट करने का, तो हमारे अंदर में एक्सेलेंट चीज़ों को जज करने का भी नॉलेज नहीं होता। हम जब वहाँ तक पहुँच नहीं पाते तो हम उसको जज भी नहीं कर सकते कि वो कितनी अच्छी चीज़ है। This insight should immediately put your favorite confident ignoramuses in their place. इस चीज़ को अगर आप समझ गए जो मैंने आपको बताया कि अगर आप एक्सेलेंस अचीव नहीं कर सकते तो आप एक्सेलेंस को जज नहीं कर सकते, अगर ये बात आप समझ गए तो आपका जो फेवरेट कॉन्फिडेंट आदमी है उसको आप अपने नज़र से हटा दीजिए। कोई आदमी ऐसा आपको दिखाई दे जो बहुत कॉन्फिडेंट है और आप उसको बड़ी रिस्पेक्ट देते हैं, मत दीजिए। This insight should immediately put your favorite confident ignoramuses in their place. उनकी औकात उनको दिखा देना चाहिए एटलीस्ट अपने मन में। मैं बचपन में बहुत इंप्रेस होता था। बचपन में क्या, ऑलमोस्ट जब तक डॉक्टर rimpy मेरी life में नहीं आई थी, जिनोगा नहीं आई थी, तब तक एम बी बी एस के बाद तक one of my role models, a very intelligent person was Manoj भैया। कितने स्मार्टली बात करते हैं, कॉन्फिडेंटली बात करते हैं। जब शुरू करते हैं तो सब चुप हो जाते हैं, बस वही वही बोलते रहते हैं। और मुझे लगता था मुझे इनकी बात को समझने के लिए उनके साथ आधे घंटे स्पेंड करना चाहिए। आज भी अगर आप उनसे बात करेंगे तो चुप कर देंगे वो आपको। ये बात और है कि उनको ये नहीं पता कि वो किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, उसकी डेप्थ क्या है। आज तक कभी मैंने उनको रिव्यू करते देखा नहीं है। जो व्यू उनका दस साल पहले था, बीस साल पहले था, आज भी वही व्यू है। Before we poke fun at them, though, it is worth remembering that we are all have the moments when we are them. इससे पहले कि हम दूसरों के ऊपर मजाक उड़ाएं, जो लोग ओवर कॉन्फिडेंट हैं और असल में उनके अंदर में स्किल नहीं है, इससे पहले कि हम उनके ऊपर मजाक उड़ाएं, ये ध्यान रखिएगा कभी ना कभी हम सब वही होते हैं, ओवर कॉन्फिडेंट बट Not knowing that. We are all novices in many things, but we are not always blind to that fact. अब सुनिए, किसको ये प्रॉब्लम होती है? ये सबको नहीं होती, आपको नहीं होगी, लेकिन आपको कब होगी ये बता रहे हैं। कब आप माउंट स्टूपिड के एकदम पीक पर होते हैं, वहां जब आप पहुंचेंगे तो पता नहीं चलेगा। इसको पहचानने के लिए एक समझिए, हम सब कभी न कभी किसी काम में नोवाइस होते हैं, मतलब नौसिखिए होते हैं। We tend to overestimate ourselves on desirable skills like ability to carry on riveting conversation. जैसे ही हमारा मुंह से बकबक करना आता है तो हम सब लोगों को लगता है कि हम बात करना जानते हैं। मुझे बड़ा ताज्जुब लगा जब श्रीश ने मुझसे कहा उसके घर पे कि आप कितनी आसानी से और बच्चों से बात कर ले रहे थे, क्योंकि एक रिवाइटिंग कन्वर्सेशन था, कम से कम उस बच्ची को या आसपास के लोगों को मैं कनेक्ट कर रहा था बातचीत से। लेकिन इस चीज़ को श्रीश को अजीब लगा, it was an intelligent thing कि ये उसके पास नहीं है। हम सबको लगता है कि हम बहुत आराम से किसी से भी बात कर सकते हैं, और मुझे लगता है ये मेरा बात करने की एबिलिटी आई है फ्रॉम वीडियोस। चूँकि मैं ज़्यादा वीडियोस बनाता हूँ, ज़्यादा बोलता हूँ। मैंने अपने आप को बता दिया था आज से छः साल पहले कि दस साल लग जाएंगे मुझे टेन थाउजेंड our पूरा करने में कि मैं बोलूँ दस साल। We are also prone to overconfidence in situations where it is easy to confuse experience for expertise, like driving, typing, trivia and managing emotions. मुझे लग रहा था पिछले छः सालों में या छः साल पहले कि अगर मैं वीडियोस बनाता रहूँगा बनाता रहूँगा बनाता रहूँगा तो मुझे बात करना, वीडियोस बनाना और इन जनरल सक्सेसफुल होना आ जाएगा। गलत था, निहायत गलत था। We all confuse experience for expertise. ये हम सब करते हैं। अपने NORMAL एक्सपीरियंस को क्या मान लेते हैं? एक्सपर्टाइज। मैं जब लहरपुर गया था तो वहाँ पर एक डॉक्टर साहब हैं, वो ऑलमोस्ट तेरह साल से, हम लोग तो यहाँ बारह साल हो गए, वो तेरह साल से अल्ट्रासाउंड करते हैं। और जब मैंने लोकल डॉक्टर से मिला तो किसी को उनकी रिपोर्ट पसंद नहीं है। क्यों? क्योंकि वो चार पांच फाइंडिंग सब पेशेंट में देते हैं। कोई मुश्किल फाइंडिंग होती है तो गोल मटोल करके वापस भेज देते हैं पेशेंट को। जितना वो जानते हैं वही फाइंडिंग निकालते हैं पेशेंट्स में, इसलिए उनकी रिपोर्ट्स को पसंद नहीं करता। तेरह साल से अल्ट्रासाउंड का एक्सपीरियंस है उनका। We confuse experience for एक्सपर्टाइज, तीन भाई हैं, इसमें से एक के पास है एक्सपर्टाइज, लेकिन बाकी दोनों के पास कॉन्फिडेंस कम नहीं होगा। उनको लगेगा हमारे पास भी उतना एक्सपर्टाइज है, हम भी जानते हैं स्टील के बारे में, हम भी जानते हैं फोर्जरी के बारे में, लेकिन उनके पास खाली है एक्सपीरियंस। इसलिए कभी भी ये मत कहिएगा अपने आप को कि मैं एक्सपर्ट बनती जा रही हूँ जो मैं कर रही हूँ उसमें, चाहे कुकिंग में, चाहे फिल्म मेकिंग में, चाहे किसी भी काम में, अपने आप नहीं आता एक्सपर्टाइज। चाहे वो ड्राइविंग हो, चाहे टाइपिंग हो, चाहे ट्रिविया हो, छोटी मोटी चीज़ें हो, चाहे लोगों का इमोशंस मैनेज करना हो। बड़ी मम्मी आज भी बोलती हैं कि तुम लोगों के इमोशंस को ज़्यादा अच्छे मैनेज कर पाते हो। कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत किताब पढ़ के मैं अपने इमोशंस को पकड़ पाता हूँ, इसलिए शायद वो एक्सपर्टाइज आ रहा हो। Yet we underestimate ourselves when we can easily recognize that we lack experience. लेकिन फिर भी जहाँ पर हमको एक्सपीरियंस कम होता है, हम वहाँ अपने आप को अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं। जैसे कि पेंटिंग, ड्राइविंग, रेस, कार, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जहाँ पर हम जानते हैं कि हमें नहीं आता, हम सीख सकते हैं, उसे आसानी से सीख सकते हैं। जैसे पेंटिंग कर सकते हैं, आप सीख सकते हैं, ड्राइविंग सीख सकते हैं, लेकिन फिर भी हम अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं। एब्सोल्यूट बिगिनर्स, ध्यान रखिएगा, कौन नहीं फंसता स्टुपिडिटी में? Absolute beginners rarely fall into Dunning Kruger's trap. जो डनिंग क्रूगर इफेक्ट है वो क्या है?
कि हमको सब कुछ आता है।
ये फीलिंग कि मुझे आता है जबकि आपको नहीं आता। इसमें वो लोग नहीं फंसते जो एब्सोल्यूट बिगिनर्स होते हैं। इसका मतलब आप लोग फंसेंगे, आप इंग्लिश में फंसेंगी because आप एब्सोल्यूट बिगिनर नहीं हैं। आप फिल्म मेकिंग में फंसेंगे क्योंकि आप अब आप एब्सोल्यूट बिगिनर नहीं हैं। आप मैथ साइंस जिसमें भी एब्सोल्यूट बिगिनर नहीं है, थोड़ा बहुत जानते हैं, अब आपको अंदर अंदर में इल्यूजन आएगा कि मैं तो जानता हूँ। If you don't know a thing about football, you probably don't walk around believing you know more than the coach. मुझे फुटबॉल के बारे में, रग्बी के बारे में, क्रिकेट के बारे में भी कुछ नहीं आता। मैं तो बहुत ओपनली बोलता हूँ, मुझे ना इसमें इंटरेस्ट है, मैं कुछ जानता हूँ। अगर आपको कुछ नहीं पता किसी चीज़ के बारे में तो आप घूम घूम करके लोगों को नहीं बोलोगे अरे उस कोच को कुछ नहीं आता, आप चुप रहोगे। It's when we progress from novice to amateur that we become over confident. ये तो आपको थोड़ा सा पैशन आ गया है, जैसे गरिमा का थोड़ा सा पैशन आ गया है योगा में, इंस्टाग्राम के लिए वीडियोस बनाने के लिए। इस चीज़ को आप देखिए कि मैं एकदम एमेच्योर हूँ, ये खतरनाक स्टेज है। ये ऐसा है जैसे कि सब्जी कटी हुई, पकी नहीं या पक करके रखी हुई है, अब बहुत जल्दी बासी हो जाएगी। नॉलेज, इसलिए कहते हैं आधा अधूरा नॉलेज इग्नोरेंस से ज़्यादा खतरनाक है, वो ओवर कॉन्फिडेंस पैदा कर देता है। अगर आप नोवाइस से एमेच्योर हो जाते हैं तो आप ओवर कॉन्फिडेंस में बहुत आसानी से फंस जाते हैं। बहुत से लोग हैं जो दो चार साल दस साल काम करते हैं, फिर business चालू कर देते हैं।
ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि वो नोवाइस से एमेच्योर बन गए। A bit of knowledge can be dangerous thing. थोड़ी बहुत नॉलेज बहुत खतरनाक हो सकती है। In too many domains of our lives, we never gain enough expertise to question our opinions or discover what we don't know. ये मेरे साथ बहुत अच्छा हुआ शुरुआत में ही कि मेरे पास ज़मीनों को लेकर के धक्का पड़ गया। पापा को अब जा कर के हुआ। शुरू शुरू में जो पापा ने इन्वेस्टमेंट किए वो फ्लैट्स में किए, और फ्लैट्स के इन्वेस्टमेंट में कोई धोखाधड़ी नहीं होता। ग्रॉस लेवल पे फ्लैट है, उसके पेपर्स किसी के पास हैं और वो ट्रांसफ़र आराम से हो जाते हैं। ज़मीनों में बहुत धोखाधड़ी होती है। और पापा ने अपनी करियर के अर्ली स्टेज में कोई ज़मीन नहीं खरीदी, जाकर बाद में खरीदी रिटायर होने के बाद, और उसमें धोखे खाए। ऐसे बहुत से डोमेन्स हैं जहाँ पर हमको थोड़ी बहुत नॉलेज आ जाती है तो उसमें हम कभी क्वेश्चन पूछते नहीं हैं अपने बारे में, अपने ओपिनियंस के बारे में कि क्या हमको इसके बारे में डिसीजन लेने का अधिकार भी है, क्या हम जानते वानते हैं। We have just enough information to feel self-assured about making pronouncements and passing judgment, failing to realize that we have climbed to the top of Mount Stupid without making it over to the other side. आज ही मेरी पापा से बात हो रही थी तो पापा बोलते हैं कि अगर किसी हाईवे पर लखीमपुर से लेकर के सीतापुर के बीच में हाईवे पर सौ फीट बाई सौ फीट की ज़मीन मिल जाए और उसके ऊपर हम पेट्रोल पंप खोल दें तो अच्छी खासी पैसे कमा सकते हैं। वैभव है, श्रीश है, देवांश है, ये लोग सेट हो सकते हैं, सेटल हो सकते हैं। उनके पास इसके बारे में एक्सपर्टाइज नहीं है, नॉलेज है। बोल रहे थे कि उसके लिए ये लाइसेंस चाहिए, इतना इन्वेस्टमेंट चाहिए, थोड़ा बहुत नॉलेज है, खतरनाक है।
तो जब आपके पास उतना इनफ पॉइंट ऑफ एक्सपर्टाइज आ जाएगा तभी आप क्वेश्चन कर पाओगे, या फिर
हम्म देखिए, जब आप एक्सपर्ट हो जाते हैं ना, जैसे आप लखीमपुर में हैं, आप यहाँ पर दस साल से रहते हैं, आप किसी गली में फंस गए तो आप कुछ कर कुरा करके अगर उस रोड पर पहुंच गए जहां पर आप जानते हैं तो फटाफट घर पहुंच सकते हैं। लेकिन वहीं रेगिस्तान में है आप, इस समुंदर में हैं, आप नहीं पहुंच पाएंगे। जब आप एक्सपर्ट बन जाते हैं तो आपके पास कुछ ऐसी फील्ड्स होती है जहां आप कंफर्टेबल फील करते हैं और काफ़ी कुछ जानते हैं। उसको वॉरेन बफेट कहते हैं your circle of competence. इसलिए वॉरेन बफेट कहते थे कि मैं उसी business में पैसा लगाता हूं जिसको मैं समझता हूं। तो वो एक्सपर्टाइज की बात कर रहे हैं। इसलिए कितने साल तक उन्होंने टेक business में पैसा लगाया ही नहीं, फिर भी बहुत सक्सेसफुल है वो।
आज एक अल्ट्रासाउंड का काम को मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास एक्सपर्टाइज है, लेकिन मैं सर्जन के काम में एक्सपर्टाइज नहीं हूँ। और मैं अपने आप से कहता हूँ नहीं यार, मैंने तो एम बी बी एस किया है, मैंने तो सर्जरी का छः महीने तक इंटर्नशिप भी किया है, मैं कर लूँगा ऑपरेशन। तो ख़तरनाक बहुत से लोग करते भी हैं। लोग झोला छाप हैं जिनके पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, वो जाकर ऑपरेशन कर देते हैं, पेशेंट मरता है तो मरे, वो रेफर कर देते हैं। We have just enough information to feel self assured. अगर किसी काम में आप थोड़ा बहुत जानते हैं, जैसे गरिमा जब भी इंस्टाग्राम के बारे में बोलती है तो काफ़ी सेल्फ अश्योर्ड सुनाई देती है। मुझे नहीं लगता कि किसी गाने को अगर हम वीडियो में लगा दें तो उसे बहुत वायरलनेस आ जाएगी। गरिमा को काफ़ी कॉन्फिडेंस है उस चीज़ का। About making pronouncements of passing judgments, हम जब किसी चीज़ को जज करते हैं तो कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक काम को अगर आप दोबारा भी कर रहे हैं तो भी वो नया है, सिचुएशन बदल चुकी है। एक फिलोसोफर था, कहता था you can never put your foot in the same river twice. आप अपना पैर एक सेम नदी में नहीं डाल सकते दोबारा, क्योंकि जैसे आपने एक पैर रखा और फिर दोबारा पैर रखा, नदी का पानी बह गया, नई पा, नया पानी आ गया, पुराना पानी बह गया। business तो ऑलमोस्ट हर दो चार साल में बदल रहा है, टेक बदल रहा है। Failing to realize that we have climbed to the top of Mount Stupid without making it over to the other side. हम सब जब थोड़ा सा एक्सपर्ट बन जाते हैं तो हमको लगता है एकदम अब हम जानते हैं यार, तो हम यहाँ पहुँच जाते हैं। ये है माउंट स्टूपिड। ये माउंट क्यों है? ये नॉलेज का माउंटेन है। मेरे को पता है इंस्टाग्राम चलता कैसे, उसमें वीडियोस कैसे अपलोड होते हैं वो भी पता है, बहुत से लोगों को नहीं पता। और ये माउंट स्टूपिड के बाद क्या होता है, करके नीचे गिरते हैं। You can see this phenomenon in one of the Dunning's experiment that involved people playing the role of doctors in a simulated zombie apocalypse. When they have seen only a handful of injured victims, their perceived and actual skills match. Unfortunately, as they gain experience, their confidence climbs faster than their competence, and confidence remains higher than competence from the, that point on. बोलते हैं डनिंग एक्सपेरिमेंट किया गया था, सिमुलेटेड ज़ॉम्बी एपोक्लिप्स, एक वर्चुअल गेम बनाया गया था जिसमें अननोन लोगों को, जो डॉक्टर्स नहीं थे, उनको दे दिया चोट लगी है तुम इनका इलाज करो। दो बार, चार बार, दस बार, पचास बार, सौ एक्सीडेंट वालों का इलाज कर दिया, उनको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस आ गया, अब वो कॉन्फिडेंट हो गए हम जा रहे हैं, हम तो मार्केट में डॉक्टर बन सकते हैं। इलाज करना शुरू कर दिया लोगों ने, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता ही गया उसके बाद से। This might be one of the reasons that patients' mortality rate in hospitals seem to spike in July when new residents take over.
इसलिए जब भी कोई नया रेजिडेंट हॉस्पिटल में आता है, जो जस्ट पास आउट करके हॉस्पिटल में आया, उसके पास काफ़ी नॉलेज है, इंटर्नशिप भी कर लिया, इंटर्नशिप मतलब सीनियर के साथ में वो काम को देखता है, और जैसे उसके पास घुसा कॉन्फिडेंस बढ़ गया, पेशेंट मोर्टेलिटी बढ़ जाती है। It's not their lack of skill alone that proves hazardous, it is their over estimation of the skills. ये उनकी खाली लैक ऑफ स्किल नहीं है, खाली उनकी नॉलेज की या एक्सपीरियंस की कमी नहीं है, ये उनका ओवर एस्टिमेशन ऑफ स्किल है। वो अपने स्किल को ओवर एस्टिमेट करते हैं। Advancing from novice to amateur can break the rethinking cycle. जब आप नोवाइस होते हैं तो आप रीथिंक करते हैं, लेकिन जैसे आप एमेच्योर बने आप रीथिंक करना बंद कर देते हैं। As we gain experience we lose some of our humility. जैसे जैसे हमको एक्सपीरियंस मिलता है हमारी ह्यूमिलिटी कम होती जाती है। इसलिए मुझे मुझे तो दिखता है, अपनी लेवल दिखती है, जब मैं बात करता हूँ गुड़िया से या पूजा से, मुझे अपनी ह्यूमिलिटी दिखती है, लेकिन मुझे आप लोगों की ह्यूमिलिटी दिखती नहीं है, ख़ासतौर से गरिमा की, क्योंकि गरिमा को काम आता है। She is amateur. मैं एकदम नोवाइस मानता हूँ अपने आप को, मैं साइकोलॉजिकली भी नोवाइस मानता हूँ कि इतना मेहनत का काम मुझे नहीं आता। मैं चाहता हूँ गरिमा इस चीज़ को देख सके, lack of humility. We take pride in making rapid progress. हम लोग को बड़ा गर्व होता है कि बहुत तेज़ी से हम प्रोग्रेस कर रहे हैं, which promotes a false sense of mastery. लेकिन उसकी वजह से हमको क्या मिलता है? False sense of mastery. जैसे मुझे यहाँ पर लगता है आप सबको, एटलीस्ट गरिमा और वैभव को तो पक्का होगा कि एक कंपनी हमको दे दी जाए छोटी मोटी, हम उसको बड़ा कर लेंगे। स्केल अप वन और स्केल अप टू पढ़ा है हमने। That jump start starts an over confidence cycle, preventing us from doubting what we know and being curious about what we don't. उसकी वजह से जब भी हम किसी चीज़ को थोड़ा बहुत रैपिड प्रोग्रेस कर लेते हैं तो हम लोग we jump start over confidence cycle, हमारा ओवर कॉन्फिडेंस साइकिल चालू हो जाता है। उसमें हमें जहाँ डाउट करना चाहिए वो हम नहीं करते हैं, जहाँ डाउट नहीं करना चाहिए, जहाँ क्यूरियस होना चाहिए हम वहाँ क्यूरियस नहीं होते। We get trapped in a beginner's bubble of flawed assumptions. हम ढेर सारे गलत एजम्पशंस के ट्रैप में फंसते जाते हैं, where we are ignorant of our own ignorance, जहाँ पर हम अपनी ही गलतियों के लिए अपनी इग्नोरेंस के प्रति इग्नोरेंट रहते हैं। That's what happened in Iceland to David Oddsson, whose arrogance was reinforced by cronies and unchecked critics. और यही हुआ आइसलैंड के डेविड ऑटसन के साथ, जिनकी एरोगेंस, जिसका घमंड और मजबूत हो रहा था उनके क्रॉनीज की वजह से। क्रॉनीज मतलब उनके साथी, और जो लोग अनचेक्ड बाय क्रिटिक था, उनके जब कोई बुराई करता था तो उनकी सुनते ही नहीं थे। He was known to surround himself by fiercely loyal henchmen. कहा जाता था कि वो अपने आसपास में ऐसे लोगों को इकट्ठा करते थे जो चापलूस थे, बहुत सीरियस, बहुत बड़ा चापलूस थे, उसके पास अपने पास रखते थे। From school and bridge matches, school के फ्रेंड ले आते थे, भाई मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, सब बड़े खुशी खुशी उसके दोस्त बनना चाहेंगे, काम करना चाहेंगे उसके साथ, या उसके जो ब्रिज के मैच में उसके साथ खेलते थे वो। And keep a checklist of friends and enemies, और वो एक चेकलिस्ट रखा करता था कि कौन कौन मेरे फ्रेंड्स हैं, कौन कौन मेरे एनिमीज़ हैं। Prime minister. Months before meltdown, Oddsson refused help from England's central bank. जब वहाँ का बैंक लुटा, मेल्टडाउन हुआ, उसके कुछ महीने पहले इंग्लैंड के सेंट्रल बैंक ने कहा हम आपको मदद करना चाहते हैं ताकि आप बच जाएं, डूबे ना। मना कर दिया, मुझे नहीं हेल्प चाहिए। Then at the height of crisis he brashly declared in public that he had no intention of covering the debt of Iceland banks. और उसके बाद जब सबसे खराब टाइम आया क्राइसिस का, वो जाकर पब्लिक के सामने एकदम बेशर्म की तरह बोला, देखो जो कुछ भी हमने उधार लिया है वापस नहीं करेंगे। एक वीडियो में बताते हैं आइसलैंड में लोगों ने उधार ले लेकर, बैंकों से उधार ले लेकर के हवाई जहाज खरीद लिया, बस सौ सौ करोड़, दो दो सौ करोड़ पे लेकर के हवाई जहाज खरीद लिया, घूम रहे हैं, और बैंक देता था उनको। तो जो उधार दिया हम नहीं निकाल सकते। No intention of covering of debts of Iceland banks. Two years later, an independent truth commission appointed by parliament charged him with gross negligence. दो साल बाद एक अलग से कमीशन बनाई गई जिसने इनके ऊपर पुलिस का चार्ज डाला, इल्ज़ाम लगाया कि बहुत बड़ा ग्रॉस नेग्लिजेंस किया। Oddsson's downfall, according to one journalist who chronicled Iceland's financial collapse, was arrogance, his absolute conviction that he knew what was best for the island. एक बंदे ने, एक जर्नलिस्ट ने उसको पूरा ट्रैक किया था शुरू से लेकर के अंत तक, फाइनेंशियल कोलैप्स को भी आइसलैंड की और इस आदमी को भी। उसने कहा ये आइसलैंड इसलिए डूबा क्योंकि ये आदमी एरोगेंट था और उसको एब्सोल्यूट कन्विक्शन था, हंड्रेड परसेंट भरोसा था कि देश का किस चीज़ में भला होगा, मैं जानता हूँ। ये तो ऐसा ही है जैसे मैं कहूँ कि तुम लोगों का इसी चीज़ में भला होगा, तुम मरो चाहे जियो, यही करना होगा तुम्हें।
What he lacked was is a crucial nutrition nutrient for the mind. जो उसके अंदर नहीं था, एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट, बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन, प्रोटीन माइंड का। क्या चीज़? ह्यूमिलिटी। कैसी होती है ह्यूमिलिटी, कैसी दिखती है?
होता क्या है Humility?
Good question. Humility मतलब मन की विनम्रता, जहां पर आपको नहीं पता वहां पर सर झुका के पूछे, जाने, ये ना कह दे इसकी तो जरूरत ही नहीं है। ह्यूमिलिटी मतलब जैसे हमारे प्रकाश चाचा है, he is a very humble man. आप उनसे कोई बात पूछे उनको नहीं पता तो हकलाते हुए बोलते हैं, ये भी बोल देते हैं कि मुझे नहीं पता मुन्ना, देख लेना तुम खुद ही खोज लेना। उनके अंदर से कॉन्फिडेंस नहीं दिखता। बाकी सारे भाइयों में कोई भी टॉपिक पर बात कर लो, कॉन्फिडेंट है। Humility. The antidote to getting stuck on Mount Stupid is taking a regular dose of it. तो कैसे आप निकलेंगे माउंट स्टूपिड पे से? एक बार हो ये गलती कर लीजिए, बेवकूफ़ी कर लीजिए। Arrogance is ignorance plus conviction. घमंड क्या है? दो चीज़ों का मिक्सचर, इग्नोरेंस प्लस कन्विक्शन। एक तो आप बेवकूफ़ हैं और साथ ही साथ भरोसे से भरे हुए हैं कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, जो मैं कर रहा हूँ एकदम सही कर रहा हूँ। While humility is a permeable filter that absorbs life experiences and converts it into knowledge and wisdom, arrogance is a rubber shield that life experience simply bounces off off. आप पूछ रहे हैं कि ह्यूमिलिटी क्या होती है? ह्यूमिलिटी वो फिल्टर की तरह है जो स्पॉन्ज का बना होता है, जहाँ पर जब कोई धक्का लगता है तो उसमें से आप सीखते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। और वहीं पर एरोगेंस क्या है? रबड़ की तरह है, कुछ भी डालो बाहर से बहकर निकल जाता है, कुछ सीखता नहीं है। मैं तो जब कभी किसी भी चीज़ में मेरी गलती दिखाई देती है तो मैं हंसता हूँ अपने ऊपर, दुख भी होता है, पैसे का लॉस होता है। अपनी गलतियों को thank you बोलना और पूछना अपने आप से कि इससे मैं क्या सीख सकता हूँ। अगर आप ये नहीं सवाल पूछते हैं तो आप हम्बल नहीं हैं। आप अपनी गलतियों को बोलते हैं अरे वो तो सिचुएशन की वजह से हो गई, अदरवाइज मैं तो एकदम परफेक्ट ही था। अगर ऐसा है तो आप एरोगेंट होंगे, मतलब ignorance plus conviction. Be humble. ठीक है, कल पढ़ेंगे what Goldilocks got wrong. Goldilocks ने क्या गलत समझा, उनसे क्या गलती हुई। ठीक है, thank you. नमस्कार।